जय हिंद दोस्तों, मैं विकास पांडे आप सबका अपने चैनल Fin Matter में स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, अगर आप चाहते हैं HDB Finance से जाकर के लोन लेना, तो वो लोन का तरीका सच में वास्तव में इसके लिए क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, इसमें इंटरेस्ट रेट क्या लगने वाला है, कितना तक आपको अमाउंट मिलना है और वास्तव में ये जो Personal Loan है ये किस तरह का लोन है, इसके विषय में हम लोग यहाँ पे कंप्लीट जानकारी यहाँ पे लेने वाले हैं। तो जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पे लाइव प्रूफ आपको अप्लाई करके भी आपको दिखाने वाला हूँ कि आप इस लोन को अप्लाई कैसे कर सकते हैं और कैसे आसानी से आपको ये लोन मिल सकता है। तो आइए दोस्तों, वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। स्टार्ट करने के पहले आप सबसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे पहली बार हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ ऑल नोटिफिकेशन वाला बेल भी ऑन कर लेना, क्योंकि हम आपके लिए हमेशा ऐसी ढेर सारी वीडियोस लाते रहते हैं। देखिए दोस्तों, इस लोन को अप्लाई करने के लिए मुझे अभी आपको सीधे अपने मोबाइल की स्क्रीन पे लेके चलना होगा और वहीं चल के मैं आपको दिखाऊंगा कि इस लोन को आप कैसे आसानी से अप्लाई कर सकते हैं।
देखिए दोस्तों, अगर आप चाहते हैं HDB Finance से लोन लेने के लिए यहाँ पे Personal Loan, तो आपको यहाँ पे गूगल क्रोम पे आना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है HDB Finance। जैसे आप HDB Finance आप सर्च करते हैं क्रोम पे, तो जो पहला वेबसाइट आपको ओपन हो रहा है यहाँ पे HDB Finance services, इस पर आप क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आप नीचे अगर देखें आप यहाँ पे, तो ये नीचे आपको यहाँ मिल जाएगा Personal Loan. यहाँ पे आप नो मोर पे क्लिक कर लीजिए। जैसे यहाँ पे ओपन करते हैं, इसके बाद क्या है कि आप देखें तो Personal Loan जो आपका है ये यहाँ पे उसका डिटेल यहाँ पे ओपन होके आपके सामने आ चुका है। Personal Loan का मतलब क्या है कि आप अपने किसी भी पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए यहाँ पे आसानी से Personal Loan ले सकते हैं, चाहे वो किस तरह के शॉपिंग की बात हो, आपको ड्रीम वैकेशन की बात हो, एजुकेशनल की बात हो, या किसी भी पर्सनल वजह के लिए आप यहाँ पे instant personal loan यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पे बात कर लें इस लोन की डिटेल्स के विषय में, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ईएमआई कैलकुलेटर दिया हुआ है। आप अपने लोन के अमाउंट के हिसाब से आप चाहें तो यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं कि कितना आपका ईएमआई आ सकता है। जैसा कि मैं यहाँ पे अगर दिखाऊं आपको, तो यहाँ पे अगर मुझे लोन की आवश्यकता है पूरे ढाई लाख रुपए की, और अगर यहाँ पे इंटरेस्ट रेट 10.25% अगर है और लोन का टेन्योर केवल दो साल का है, तो नीचे यहाँ पे देख सकते हैं डिटेल यहाँ पे ओपन होके आ चुका है कि लोन का जो ईएमआई होगा वो आपका ग्यारह हज़ार एक सौ अड़तालीस पे होगा। यहाँ पे टोटल आपका इंटरेस्ट जो पे होगा वो twenty eight thousand seven hundred four और टोटल आपका two lakh seventy eight thousand और सेवन हंड्रेड फोर आपका टोटल यहाँ पे अमाउंट होगा। अगर इस लोन की डिटेल्स की अगर बात कर ले, सबसे पहले अगर हम इस लोन के फीचर्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो Personal Loan आपको ट्वेंटी लाख रुपीज़ तक आपको मिल सकता है। मैं यहाँ पे क्लियरली आपको बता दूं कि यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेके और ट्वेंटी लाख तक का लोन अमाउंट यहाँ पे फटाफट मिल सकता है आपको। हैसल फ्री होगा आपको, रीपेमेंट टेन्योर भी आपका आसानी से आपको साठ महीने तक यानी, यानी पूरे पाँच साल तक का आपको टाइम मिल जा रहा है। यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स आपको फटाफट आपका प्रोसेस यहाँ पे हो जाएगा।
अगर यहाँ पे हम लोग डॉक्यूमेंट्स की बात कर लें कि यहाँ पे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता आप लोगों को होने वाली है, तो यहाँ पे लिखा हुआ क्लियरली यहाँ पे दिया हुआ है proof of identity, okay, and address proof आपको आवश्यकता होगा, जैसे पासपोर्ट है, वोटर आईडी है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, आधार या proof of possession of Aadhaar number, okay, no voluntary basis, photo images, job card issued by NREGA. देखिए दोस्तों, कुल मिला के ये है यहाँ पे कि आपको एक आईडी प्रूफ, एक आपको एड्रेस प्रूफ, आपको दो यहाँ पे आपको देना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी आपको टेलीफोन या post paid mobile phone, pipe gas, water bill, registered rental agreement, letter of allotment, ये सब डॉक्यूमेंट्स भी आप कोई भी आसानी से यहाँ पे यूज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि आपको अगर आप proof of date of birth अगर चाहते हैं, यहाँ पे proof of date of birth, तो यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, पासपोर्ट हो सकता है, बर्थ सर्टिफिकेट हो सकता है, टेंथ या ट्वेल्थ की मार्कशीट हो सकता है जिसमें कि बर्थ का आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दिया हुआ हो। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको बैंक स्टेटमेंट यहाँ भी यहाँ पे चाहिए, आपको बैंक स्टेटमेंट आपको लेटेस्ट मंथ का आपको चाहिए। यहाँ पे पासबुक आपका 90 डेज का, विद इन 90 डेज का आपका वहाँ पे अपडेटेड होना चाहिए। यहाँ पे देखिए आप latest 3 month salary slip along with latest, uh, form 16 ITR और अपॉइंटमेंट लेटर, तो ये सब डिटेल्स भी आपको, डॉक्यूमेंट्स भी यहाँ पे लग सकता है आपको एज अ इनकम प्रूफ, आपको ये डॉक्यूमेंट्स आपको लग सकती हैं। यहाँ पे सैलरी स्लिप, इसके बाद से फॉर्म 16 जिसमें कि आपको टीडीएस वगैरह का डिटेल दिया होता है, कितना आपका टीडीएस वगैरह कटता है, आईटीआर आपका इनकम टैक्स रिटर्न्स या अपॉइंटमेंट लेटर जिस पे ये क्लियरली मेंशन हो कि आपका सैलरी कितना है, आप कितनी जो है कि आपको मंथली इनकम आपका होता है। अगर यहाँ पे आप देखें इंडिविजुअल्स में यहाँ पे जो दिया हुआ है, तो यहाँ पे भी डॉक्यूमेंट्स लगभग आपको सेम टू सेम मिल रहे हैं। ओके, डॉक्यूमेंट्स में कोई खास डिफरेंट यहाँ पे हमें नहीं दिख रहा है। अगर मैं सारा रीड करना स्टार्ट कर लूँ तो हो सकता है वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा और ऐसे में आप परेशान होकर हो सकते हैं वीडियो क्विट करके निकल जाओगे। अगर यहाँ पे हम बात कर लें आगे एलिजिबिलिटी की, यहाँ पे कि क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है कि मिनिमम एज आपको आपका एप्लीकेंट का जो होगा वो आपको 21 ईयर्स आपका होना चाहिए। मैक्सिमम एज जो आपका है वो आपका 60 ईयर्स और रिटायरमेंट, ओके यहाँ पे। और अगर हम यहाँ बात कर लें यहाँ पे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की, तो वहाँ पे कुछ कंडीशंस यहाँ पे कुछ और यहाँ पे दिया होगा। मिनिमम एक साल से आप काम कर रहे हो और कम से कम एक महीने का आपका सैलरी आपके अकाउंट में क्रेडिट हुआ हो। मिनिमम नेट मंथली इनकम यहाँ पे जो आपका दिया हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड दिया हुआ है इन फॉर मेट्रो लोकेशंस, जैसे अहमदाबाद, बैंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई एंड पुणे। और बाकी की कोई भी लोकेशन पे के लिए आपको यहाँ पे केवल फिफ्टीन थाउजेंड आपका मंथली यहाँ पे इनकम सैलरी का होना चाहिए। अगर सेल्फ एम्प्लॉयड की यहाँ बात कर लें तो वहाँ पर मिनिमम एज आपका ट्वेंटी टू ईयर्स का यहाँ पे शो कर रहा है। अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे मैक्सिमम आपका एज कितना हो तो ये आपका सिक्सटी फाइव ईयर्स यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे मिनिमम आपका जो एनुअल इनकम होना चाहिए वो आपको पूरे आपको वन लाख यहाँ पे मेट्रो लोकेशंस के लिए और मिनिमम आपका सेवेंटी फाइव थाउजेंड बाकी के लोकेशंस के लिए आपको यहाँ पे मिल सकता है। अगर सेल्फ एम्प्लॉयड की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप मिनिमम आपका ट्वेंटी टू ईयर्स यहाँ पे एज है और यहाँ पे यहाँ पे जो मैक्सिमम एज की बात है वो आपका सिक्सटी फाइव ईयर्स यहाँ पे दिख रहा है आपको। ईयर्स इन बिजनेस, आपका बिजनेस आपका कम से कम चार साल से हो, मिनिमम दो साल से आपका इनकम यहाँ पे दिख रहा हो। एनुअल इनकम की बात है तो यहाँ पे वन लाख आपका जो भी आपके मेट्रो सिटी है वहाँ के लिए, बाकी के लोकेशंस के लिए आपको सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपको यहाँ पे देना होगा। तो देखिए दोस्तों, आगे अगर बात कर लें तो लगभग आपको मिलता जुलता ही सारा डिटेल यहाँ पे आपको दिख रहा है। अगर इस लोन को आप अप्लाई करना चाहते हैं देखिए दोस्तों, तो यहाँ पे आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे या फिर आप चाहें तो अप्लाई ऑन व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अगर हम अप्लाई नाउ अगर करें यहाँ पे तो आप देख सकते हैं जो आपका डिटेल्स यहाँ पे सामने ओपन होकर आ रहा है। यहाँ पे फर्स्ट नेम आपका डालना होगा, इसके बाद आपको लास्ट नेम आप यहाँ पे डालेंगे, अपना जेंडर चूज करेंगे, मोबाइल नंबर यहाँ पे डालेंगे, इसके बाद आपको ईमेल आईडी यहाँ पे डालना होगा, उसके बाद अपना पिन कोड यहाँ पे डालेंगे, पैन कार्ड का नंबर डालिए यहाँ पे, इसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे चूज करना होगा, इसके बाद आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या इंटरप्राइज या बिजनेस वाले आप हैं वो डालिए, और यहाँ पे आपको Personal Loan का पहले से आपको यहाँ पे सिलेक्टेड यहाँ पे दिख रहा है। बाकी के तरह के लोन भी आपको यहाँ पे मिल सकते हैं, बट यहाँ पे Personal Loan पे ही आपको सेलेक्ट करना है। इसको आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्विक अप्लाई करेंगे। जैसे ही इस पेज को आप आगे बढ़ेंगे, इसके बाद क्या है, आपके वर्क का सारा डिटेल्स आपको यहाँ पे डालना होगा कि आपके वर्क का डिटेल्स आपका क्या है। इसके बाद सब कुछ डिटेल्स आपको जब डाल देंगे तो कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी आपको अपलोड करने के लिए आप पूछा जा सकता है, वो अपलोड करेंगे जैसे, उसके बाद फाइनली आपके सामने ऑफर ओपन होके आ जाएगा, जिसमें कि आपका यहाँ पे ये लोग सिविल स्कोर चेक करते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको ऑफर यहाँ पे शो करते हैं। फाइनली आप जैसे यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिट कर देंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्या है कि HDB Finance की तरफ से यहाँ पे आपको कॉल आएगा और कॉल आने के बाद आपका लोन वहाँ पे कंफर्म आपको हो जाएगा, डिस्पर्स हो जाएगा। आगे अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे अप्लाई करने का जो दूसरा तरीका है, तो व्हाट्सएप पे भी आसानी से आप अप्लाई कर सकते हैं और व्हाट्सएप के थ्रू भी आपको लोन अप्रूव हो सकता है। तो आप व्हाट्सएप पे भी जाके यहाँ पे और जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, चूँकि मैं यहाँ पे ब्राउजर से मैं यहाँ पे ट्राई कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा मुश्किल है कर पाना यहाँ से अभी इस समय से, वरना अगर आप चाहते हैं तो बेहतर होगा कि आसानी से आपको ऑप्शन मोबाइल के थ्रू आपको आसानी से ऑप्शन आपको अप्लाई करने का मिल जाएगा। मोबाइल पे जाइएगा, व्हाट्सएप पे ओपन करिएगा, सीधे आपको व्हाट्सएप करके चला जाएगा। वहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शन देगा, आपसे पूछेगा, जो भी चीज़ें आपसे पूछे डिटेल डालते जाइएगा, सबमिट करते जाइएगा, आपका धीरे धीरे करके आपका एप्लीकेशन वहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपका वहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। अगर मैं आपको यहाँ पे अपनी राय दूं कि आपको ये लोन वास्तव में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, देखिए दोस्तों, अगर आपको लोन की तत्काल में आवश्यकता है और फटाफट आप लोन अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे अगर आपका फाइनेंशियल आपका प्रोफाइल अगर अच्छा होगा तो आप यहाँ से अगर लोन अप्लाई करते हैं तो आसानी से आपको मिल सकता है। So thanks for watching, thank you, thank you.